सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप whatsapp यूज़ करते हैं और whatsapp के अंदर आपके पास कोई मीडिया वगैरह जो है सेंड करता है और आप मीडिया को डाउनलोड करने के लिए उस पर क्लिक करते हैं तो आपको दिखाता है sorry this media file appear to be missing, please ask to resend it. अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो आपको क्या करना है आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को जरूर से शेयर करिएगा ताकि उनकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाए। तो सबसे पहला काम क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहला काम आपको प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको यहाँ पर whatsapp को सर्च कर लेना है। whatsapp सर्च करने के बाद आपको यहाँ से whatsapp को अपडेट कर लेना है। देख सकते हैं अपडेट आया हुआ है तो अपडेट पर मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मेरा whatsapp अपडेट हो जाएगा आप देखेंगे जो आपकी प्रॉब्लम है आपकी प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाएगी। तो सबसे पहला काम तो आपको यही करना होगा। Then उसके बाद आपको सेकंड काम क्या करना है, सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद स्क्रॉल करना है और यहाँ पर ऐप्स देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक कर लीजिएगा। Then उसके बाद मैनेज ऐप्स है, इस पर क्लिक करिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर सर्च बार में आपको whatsapp को सर्च कर लेना है। whatsapp आ चुका है, इस पर क्लिक क्लिक करिएगा। Then उसके बाद यहाँ पर जितनी भी परमिशंस होंगी उसको अलाउ कर दीजिएगा। ऐप परमिशंस पर आइएगा, अनेबल करिएगा सभी परमिशंस को। देख सकते हैं ये परमिशंस है, इनको यहाँ से अलाउ कर दीजिएगा कुछ इस तरह से। अलाउ करने के बाद बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद आपको जो है क्या करना है, आपके मोबाइल में ऊपर की तरफ फ्लाइट मोड आपको देखने को मिलता है। इस फ्लाइट मोड को आपको एक बार से एयरप्लेन मोड जिसको बोलते हैं अनेबल कर देना है, ऑन कर देना है। आप देखेंगे ऊपर से आपके नेटवर्क चले जाएंगे, क्योंकि कई बार इंटरनेट की वजह से प्रॉब्लम देखने को मिलती है, तो आपके जैसे नेटवर्क जाएंगे और फिर से इसको बंद कर देना है आपको। नेटवर्क जो है रिफ्रेश होकर आएंगे और आपके जो इंटरनेट वगैरह से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी वो सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ से आप ये काम जरूर कर सकते हैं। अब फाइनली एक और आप काम कर सकते हैं, यहाँ पर जो आपके मोबाइल में आपको देखने को मिलता है रिबूट का ऑप्शन, अपने मोबाइल को आप रिबूट कर सकते हैं, या फिर आप फ़ोन ऑन ऑफ करके फ़ोन ऑन ऑफ कर सकते हैं या फिर रिबूट कर सकते हैं, तो आपकी प्रॉब्लम वहाँ से भी सॉल्व हो जाएगी। Then उसके बाद फाइनली एक और काम आप कर सकते हैं, अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है, यहाँ से आप जो है प्ले स्टोर पर आइएगा। प्ले स्टोर में आने के बाद ऊपर आपको थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है, फिर यहाँ से सेटिंग्स पर आना है। सेटिंग्स में आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे की तरफ चैट्स देखने को मिल रहा है, चैट्स पर आपको क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पर आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिलता है चैट बैकअप का। अब यहाँ पर चैट बैकअप पर क्लिक करिए। अब यहाँ से आप अपने चैट्स का जो है बैकअप ले लीजिएगा गाइस। यहाँ पर बैकअप लिखा हुआ है, तो आप जैसे ही यहाँ पर बैकअप लेंगे उसके बाद जो है आपने आपको अपने whatsapp को जो है डिलीट कर देना है और अनइंस्टॉल कर देना है। फिर से डिलीट करके जो है आपको इसको इंस्टॉल करना है और आप देखेंगे लॉगिन करके जो आपकी प्रॉब्लम है whatsapp के अंदर वो सॉल्व हो जाएगी। फिर से आपको ये जो एरर है देखने को नहीं मिलेगा और आपकी जो फाइल्स वगैरह हैं वो आप जो है ईजिली डाउनलोड कर पाएंगे। सो गाइज ये कुछ ट्रिक्स थी, इनको अप्लाई करेंगे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो गाइस बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care.